हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं आपको ट्रस रूफ के बारे में बताऊंगा। जो ट्रस रूफ रहता है वो ट्रायंगुलर फ्रेम रहते हैं, और एक सीरीज रहती है बहुत सारे ट्रायंगुलर फ्रेम्स की। ये एक्चुअल में हमारे ट्रस में जो है रूफ्स में राफ्टर्स और पर्लिन्स को रिप्लेस करते हैं, जहाँ पर राफ्टर और पर्लिन एक लिमिटेड स्पान के लिए तो ठीक है, लेकिन जब स्पान बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाता है तब हम फिर ट्रस की यूज़ करते हैं। और फिर सपोर्ट भी देखते हैं, कहीं पर जैसे वॉल का सपोर्ट नहीं मिलता है वहाँ पर भी हम ट्रस को यूज़ करते हैं। ये जो सीरीज़ है ट्रायंगुलर फ्रेम्स की, ये जब आपस में इंटरकनेक्ट हो जाती है तो ये एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग और बहुत ही ड्यूरेबल एक स्ट्रक्चर देती है, और जो कि काफ़ी लाइट वेट रहता है। ये मतलब सारे के सारे जो भी इम्पोज लोड हैं उनको बियर भी करता है और जो हमारे एनवायरमेंटल फोर्सेस हैं उनको रेजिस्ट भी करता है। तो हम आप देखते हैं कि इसको हम कैसे अपना किस प्रकार से डिज़ाइन करते हैं। तो इसके जो डिज़ाइन कंसिडरेशंस की बात है कि इसका शेप हम ट्रायंगुलर ही रखते हैं। ट्रायंगुलर रखने से हमको ये बड़ा फ़ायदा होता है कि ये जो है आपका सारे लोड्स को इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड करता है। जो भी इम्पोज लोड है उनको भी इवनली डिस्ट्रीब्यूट करेगा, जो एनवायरमेंटल लोड्स है लाइक स्नो लोड हो गया, रेनफॉल हो गया या विंड लोड हो गया, अर्थक्वेक लोड हो गया, इनको भी इवनली डिस्ट्रीब्यूट करता है। तो ट्रायंगुलर शेप इसीलिए रखा जाता है। फिर इसमें हम जो एक और कंसेप्ट क्या रहता है कि हमारा जो ट्रस है वो टेंशन एंड कंप्रेशन फोर्सेस को यूज करते हैं इन लोड्स और फोर्सेस को रेजिस्ट करने के लिए, लोड्स को बियर करने के लिए और फोर्सेस को रेजिस्ट करने के लिए। तो टेंशन और कंप्रेशन का जो कंसेप्ट है वो ट्रस में ही आता है हमारे पास। और फिर बात करें हम इसमें जो है रूफ पिच की, ये स्लोप रहता है जो आपका रूफ का कि किस स्लोप पे रखना है, तो उस पिच को डिसाइड किया जाता है। इस पिच को डिसाइड करने में बहुत सारे फैक्टर्स रहते हैं, लाइक वहाँ का जो मौसम का फैक्टर रहेगा कि कितना टेम्परेचर वेरिएशन है, कितना एनुअल रेनफॉल है, कितना प्रेसिपिटेशन होता है, कितना स्नोफॉल होता है, इन सबको ध्यान में रखते हुए रूफ पिच डिसाइड की जाती है। और दूसरा एक फैक्टर रहता है एस्थेटिक्स, सुंदर भी दिखना चाहिए हमारा जो स्ट्रक्चर है, तो वो एस्थेटिक का कंसिडरेशन भी लिया जाता है। और फिर कॉस्ट का फैक्टर भी लिया जाता है कई बार कि कॉस्ट किसमें हमको ऑप्टिमम कॉस्ट आएगी, कितना फंक्शनलिटी आएगी। एनर्जी एफिशिएंसी का भी ध्यान रखा जाता है रूफ पिच को डिसाइड करने में कि कैसे हम मैक्सिमम नेचर का लाइट और वेंटिलेशन और सनलाइट यूज़ कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हमारा रूफ पिच को डिसाइड करने में काम आता है।
फिर आता है हमारा ट्रस स्पेसिंग, क्योंकि हमने बताया आपको कि ये ट्रस का जो एक सीरीज रहता है, एक ट्रस यहाँ लगा है फिर यहाँ लगा है, एक ये काफ़ी सारा ट्रसेस लगे रहते हैं, ये पूरे स्पान को कवर करते हैं। यूजुअली थ्री मीटर के आसपास ट्रस का सेंटर टू सेंटर स्पेसिंग रखा जाता है, मतलब ये मैक्सिमम क्राइटेरिया, इससे ज़्यादा नहीं रखा जाता है। तो इसको ध्यान में रखते हैं, बाकी जो स्पान है स्पान के हिसाब से इसकी स्पेसिंग रखी जाती है। इसकी Construction स्टेप्स में सबसे पहले इसका डिज़ाइन ही किया जाता है। जो डिज़ाइन में मैंने आपको चार पार्ट बताया, वो चारों पार्ट डिज़ाइन किया जाता है, लाइक रूफ पिच, ट्रस की स्पेसिंग और आपका टेंशन एंड कंप्रेशन किस किस में कितना आ रहा है, इसका पूरा ट्रस का एनालिसिस किया जाता है। तो ये सारी चीज़ें इसके डिज़ाइन कंसिडरेशन में आती है। तो जब ये डिज़ाइन हो जाता है तो फिर ट्रस के जो मेंबर्स हैं, कंप्रेशन मेंबर हो चाहे आपके टेंशन मेंबर्स हो, इनका साइज डिसाइड हो जाता है। जब ये साइज डिसाइड हो जाता है तो फैब्रिकेटर को दे दिया जाता है। अब फैब्रिकेटर उन साइज के हिसाब से ट्रस को फैब्रिकेट करता है। ये जो फैब्रिकेशन है वो ऑन साइट भी हो सकता है और फैक्ट्रीज में भी हो सकता है। फैक्ट्रीज में होगा तो फिर वो ट्रांसपोर्टेशन करना पड़ता है, लेकिन वहाँ कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट में होगा, और ऑन साइट भी किया जा सकता है क्योंकि इसमें कोई बहुत ज़्यादा रॉकेट साइंस नहीं लगता है ट्रस को फैब्रिकेट करने में। जो उसके साइज आ जाता है आपके एलिमेंट्स का, उस साइज के एलिमेंट्स को बना के और फिर उनको आपस में ज्वाइन करके लगाया जाता है। तो इस तरीके से जब ये फैब्रिकेट पूरा हो जाता है तो फिर इसको इंस्टॉल किया जाता है। इंस्टॉलेशन करने के बाद फिर इसके ऊपर रूफ डेकिंग लगाई जाती है। रूफ डेकिंग लगाने के बाद फिर इसमें रूफ कवरिंग लगाई जाती है और फिर ड्रेनेज का जो प्रोविज़न करना पड़ता है, आपके गटर और ड्रेन स्प्राउट ये लगाया जाता है। तो इस प्रकार से हमारा पूरा Construction इसका कंप्लीट हो जाता है रूफ ट्रस का। टाइप्स ऑफ रूफ ट्रस की बात करें तो ये तीन चार प्रकार के रहते हैं। लाइक किंग पोस्ट ट्रस रहता है, क्वीन पोस्ट ट्रस रहता है, एक कॉम्बिनेशन भी आता है किंग पोस्ट और क्वीन पोस्ट ट्रस का एक कॉम्बिनेशन भी चलता है, और फिर स्टील ट्रसेस चलते हैं। तो जहाँ जहाँ पर जैसा जैसा रिक्वायरमेंट आता है वैसा वैसा हम ट्रस यूज करते हैं। इसकी जो रूफ कवरिंग है वो अलग अलग टाइप की रहती है हमारे पास, जैसे एसफाल्ट शिंगल यानी जो डामर की चद्दर रहती है, डामर की चद्दर से भी इसको कवर किया जा सकता है, ट्रस के ऊपर चढ़ाया जा सकता है। ये बहुत ही ड्यूरेबल है और कॉस्ट इफेक्टिव मटेरियल है और वाटरप्रूफ मटेरियल है। मेटल पैनल्स लगाए जा सकते हैं, यानी टीन की चादरें या स्टील की चादरें लगाई जा सकती हैं, एल्यूमिनियम की शीट्स लगाई जा सकती हैं। ये ज़्यादा ड्यूरेबल रहती हैं हमारे एसफाल्ट शिंगल से, बट इसकी कॉस्ट भी थोड़ी ज़्यादा आती है। सबसे बड़ी बात है ये फायर रेजिस्टेंट रहते हैं, मतलब फायर प्रूफ ही रहती है, कंबस्टिबल मटेरियल नहीं रहता है इसका मेटल का। तो ये आपका जहाँ पर फायर प्रोन एरिया हो तो वहाँ पर हम मेटल शीट्स ही लगाई जाती हैं।
टाइल्स को भी यूज़ किया जा सकता है। टाइल्स हमारी क्ले टाइल्स भी रह सकती हैं, लाइक मैंगलोर टाइल्स या फिर देसी कवेलू भी रह सकते हैं, और कंक्रीट की टाइल्स भी आजकल यूज़ करते हैं। एक तो कंक्रीट की टाइल्स हम यूज़ कर सकते हैं, ये बहुत ड्यूरेबल रहती हैं, इस ये बहुत ब्यूटीफुल भी लगती है, सुंदर भी बहुत दिखती है हमारी जो ये टाइल्स है, क्ले टाइल्स और कंक्रीट टाइल्स, क्योंकि इसका जो डिज़ाइन हम जैसा चाहे वैसा हम बना सकते हैं, अलग अलग डिज़ाइन में अलग अलग शेप्स में हम लगा सकते हैं, जैसा हमारा functional रिक्वायरमेंट भी पूरा हो जाए और एस्थेटिक्स भी हमारी हो जाए और हमारा जो उसका पर्पस सॉल्व हो जाए, जो इसका वाटर प्रूफिंग का पर्पस है या वेदर प्रूफिंग का पर्पस है वो भी सॉल्व हो जाना चाहिए। स्लैट्स भी यूज़ कर सकते हैं हम। स्लैट्स नेचुरल स्टोन है, ये कम्प्लीटली वाटर प्रूफ मटेरियल रहता है, बहुत ही स्ट्रांग और बहुत ही ड्यूरेबल रहता है। और कई जगह पर थैच भी यूज़ किया जाता है, मतलब पुआल जिसको बोलते हैं, भूसे के ढेर, उसको भी हम यूज़ कर सकते हैं। कहीं बहुत जगह पर यूज़ किया जाता है, बट ये काफ़ी कम ड्यूरेबल रहता है। इसकी जो एप्लीकेशन है वर्सेटाइल है, बहुत वर्सेटिलिटी है इसके एप्लीकेशंस में। इन रेसिडेंशियल बिल्डिंग्स में भी यूज़ कर लो आप इसको, इंडस्ट्रियल बिल्डिंग्स में भी आप यूज़ कर लो इसको, स्पोर्ट्स एरिना में भी आप यूज़ कर लो, लाइक वेयर हाउसेस में आप इसको यूज़ कर लो। मतलब जहाँ भी आपके पास स्पान का लिमिटेशन नहीं है, स्पान ज़्यादा है, तो वहाँ पर हम ट्रस रूफ यूज़ करते हैं। तो यूजुअली इसका पर्पस भी यही है कि जहाँ पर ज़्यादा एडवांटेजेस बहुत ज़्यादा हैं। सबसे बड़ा एडवांटेज तो है कि लाइट वेट है। अब सेम स्पान के लिए अगर हम राफ्टर परलिन लगाते हैं तो उसका वेट बहुत ज़्यादा आता है, और उसी स्पान में अगर हम ट्रस लगाते हैं तो उसका वेट बहुत कम आता है, लेकिन ड्यूरेबिलिटी और स्ट्रेंथ में कोई कंप्रोमाइज़ नहीं होता है। स्ट्रेंथ इसमें बहुत अच्छी स्ट्रेंथ आती है, जितने भी इम्पोज लोड है उन सबको ये बियर कर लेता है। जितने भी एनवायरमेंटल फोर्सेस आते हैं, अर्थक्वेक फोर्स आता है, स्नोफॉल आता है, रेनफॉल आता है, इन सबको रेजिस्ट कर लेता है। तो स्ट्रेंथ इसकी बहुत अच्छी है। वाटरप्रूफ होने के कारण फिर इसकी ड्यूरेबिलिटी भी काफ़ी बढ़ जाती है। इस जो आपके इसके ट्रस के मेंबर्स रहते हैं वो काफ़ी ड्यूरेबल रहते हैं, बहुत लंबे समय तक सर्विस देते हैं अगर इनको प्रॉपरली इंस्टॉल किया जाए और प्रॉपरली वाटर प्रूफिंग इसको दी जाए तो। प्रीकास्ट Construction में अगर देखा जाए तो प्रीकास्ट कंस्ट्रक्टेड अगर ट्रस यहाँ यूज़ करते हैं तो ये बहुत फास्ट इंस्टॉल हो जाते हैं, बहुत तेज़ी से आप इसको इंस्टॉल कर सकते हो, तो आपका टाइम बहुत बचा देते हैं <clears throat> अगर प्रीकास्ट हम यूज़ करते हैं। स्पान में हमारे पास लिमिटेशन नहीं है, जितना हम वाइड स्पान चाहते हैं इसमें हमको वाइड स्पान हमको मिल जाता है और ये काफ़ी एफिशिएंट है। जैसे मैंने बताया कि राफ्टर का साइज हमको काफ़ी ज़्यादा लेना पड़ेगा, ट्रस के मेंबर्स का साइज बहुत कम लेना पड़ता है। तो कम साइज होने के बाद भी ये राफ्टर से ज़्यादा एफिशिएंसी दिखाते हैं और बहुत ज़्यादा एफिशिएंट है। और क्योंकि एक तो ये शेप इनका ट्रायंगुलर रहता है और दूसरा कंप्रेशन और टेंशन को यूज़ करते हैं, इसीलिए भी ये ज़्यादा एफिशिएंट है। अफोर्डेबल है क्योंकि इसकी कॉस्ट, रनिंग कॉस्ट ठीक है, इनिशियल कॉस्ट ज़्यादा आ सकती है, बट ओवरऑल कॉस्ट जब लॉन्ग रन में देखते हैं तो इसकी कॉस्ट काफ़ी कम है, तो काफ़ी अफोर्डेबल है। थोड़े से डिसएडवांटेजेस भी हैं।
It is not so simple to design, इसमें कॉम्प्लेक्स डिज़ाइन आता है इसका डिज़ाइन, क्योंकि पूरे ट्रस को सॉल्व करना पड़ता है, हर मेंबर में फोर्सेस निकालने पड़ते हैं कि किसमें टेंसाइल फोर्स आ रहा है, किसमें कंप्रेसिव फोर्स आ रहा है, अकॉर्डिंगली उसमें एलोंगेशंस वगैरह भी निकालने पड़ते हैं और उसके बाद ही वो मेंबर डिसाइड होता है कि इसमें हम किस साइज़ का मेंबर लगाया जाए। तो का, काफ़ी कॉम्प्लेक्स डिज़ाइन रहता है। कस्टमाइजेशन पॉसिबल नहीं है। यूजुअली राफ्टर और परलिन में हम कस्टमाइज कर लेते हैं, थोड़ा सा भी अगर स्पान कम ज़्यादा करना हो तो it is possible on site, but इसमें पॉसिबिलिटी नहीं रहती क्योंकि ये पूरा ट्रस जो है अगर उसमें अगर कुछ कस्टमाइजेशन करेंगे तो फिर इसको हमको फिर से एनालाइज करना पड़ेगा कि कहीं पर हमको दिक्कत तो नहीं आ रही, क्योंकि एनालिसिस जो है वो एक्चुअल साइज के ऊपर एनालिसिस होता है। तो साइज को कम ज़्यादा करेंगे तो हमको फिर री एनालिसिस करना पड़ेगा और जब री एनालिसिस करेंगे तो फिर रीडिज़ाइन करना पड़ेगा। तो इसलिए customization is very difficult. Appearance usually rafters क्या दिखते नहीं है, ये दिखता है सामने का सामने, तो इसका अपीयरेंस थोड़ा सा ऐसा कम अच्छा लगता है राफ्टर्स के कंपैरिजन में। बट बाकी चीज़ें देखें कि इसमें स्ट्रेंथ अच्छा है, ड्यूरेबिलिटी अच्छी है, स्पान ज़्यादा कवर कर सकता है, तो ये मिनिमाइज किया जा सकता है। सो स्टूडेंट्स, आज हमने ट्रस रूफ के बारे में बात किया कि ट्रस रूफ किस तरीके का होता है, क्या होता है, कैसे लगाया जाता है, बड़े स्पान्स में इसकी कितनी अच्छी यूटिलिटी है, इसके क्या एडवांटेजेस हैं, क्या डिसएडवांटेजेस हैं, क्या क्या टाइप्स हैं ट्रसेस के और क्या क्या फैक्टर्स कंसीडर करते हैं ट्रस का टाइप डिसाइड करने के लिए और उसके ऊपर कौन कौन सी रूफ कवरिंग्स लगाते हैं, ये सारी चीज़ें हमने इस लेक्चर्स में पढ़ी। होप सो कि आप लोग इसको अपने जब भी आपके डिज़ाइन का मौका मिलेगा तो इन चीज़ों को आप इनकॉर्पोरेट करोगे। Thank you very much.